tmax technical चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को दबाइए लेटेस्ट और क्वालिटी टेक वीडियोस देखने के लिए। अरे भाई साहब एक मिनट रुक जाओ, जरा मैं अपने दोस्तों से बातें कर लूँ, उनका जरा कर लूँ स्वागत पहले। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। तो आप जानते हैं ये कौन है, ठीक है जी, आप ही बताओ अपने बारे में। ठीक है जी, ओके बताओ। हो गए, खुश हो गए दोस्त? अब जरा मैं आपके बारे में अपने दोस्तों को बताऊं आप कौन है। तो दोस्तों आपको जैसा मैं बता रहा हूँ ये है कौन, ये है Motorola one fusion plus और ये अभी अभी भाई साहब लॉन्च हुए हैं और करना चाहते हैं मुकाबला। और किससे करना चाहते हैं मुकाबला? Xiaomi और Realme के जो मॉडल्स हैं, जो बेस्ट सेलिंग मॉडल्स हैं, उससे करना चाहते हैं मुकाबला। तो क्या ये कर सकते हैं मुकाबला? तो सबसे पहले मैं बताता हूँ कि ये मोटोरोला कहाँ की कंपनी है। मोटोरोला है अमेरिका की कंपनी और जैसा कि आप जानते हैं कि चाइना प्रोडक्ट के खिलाफ एक बिल्कुल हिंदुस्तान के अंदर में एक सेंटीमेंट बना हुआ है। तो बिल्कुल जो बेस्ट सेलिंग मॉडल्स है Xiaomi और Realme के, उस पर भाई साहब ने कर दिया है अटैक। तो इन्होंने कर दिया है अटैक Xiaomi और Realme पे और इसका फ़ायदा सबसे ज़्यादा किसको मिलने वाला है? इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है हम सबको, यानी कंज्यूमर को, कस्टमर को। इसमें बहुत सारे एक से एक मॉडल अवेलेबल हो गए हैं, सोलह हज़ार रुपये से लेकर अठारह हज़ार रुपये के बीच में, और इसके बीच में इन्होंने एंट्री मार दी है। तो देखते हैं ये फ़ोन कैसा है। ठीक है भाई साहब, ओके, धन्यवाद, फिर मिलेंगे आपसे। ठीक है दोस्तों, तो देखते हैं कि Motorola one fusion plus के अंदर में क्या क्या है। तो भाई साहब चले गए और इनको मैंने छोड़ दिया Redmi Note 9 Pro Max के साथ में और Realme 6 Pro के साथ में और Poco x2 के साथ में बगल के डब्बे में इनको बैठा दिया है। वहाँ पे जाके बिल्कुल ढिशम ढिशम करेंगे और बिल्कुल मुकाबला करेंगे। तब तक मैं बताता हूँ आप सबको कि ये मुकाबला करने के लिए इतने बेचैन क्यों हैं, कैसे इनके अंदर इतनी ताकत आई है लड़ने के लिए। तो इसका सबसे बड़ा कारण है स्पेसिफिकेशंस और प्राइस। तो क्या है इसकी स्पेसिफिकेशन, क्या है इसकी प्राइस, तो मैं आपको सारा डिटेल में बताता हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं पांच पैरामीटर्स के बारे में, जिसमें ये बिल्कुल मुकाबला करने के लिए तैयार हैं और बिल्कुल सही, बिल्कुल स्वीट स्पॉट, यानी जिसको कहते हैं कि जो बेस्ट सेलिंग मॉडल्स होते हैं और बिल्कुल एक प्राइस रेंज होती है सोलह सत्रह हज़ार रुपये के रेंज में, उस पर इन्होंने अटैक कर दिया है। और बिल्कुल ये जो बजट रेंज है इस पर सबसे ज़्यादा सेलिंग होती है। तो मैं बताता हूँ वो पांच पैरामीटर्स कौन है। तो सबसे पहला है डिज़ाइन एंड डिस्प्ले। उस पर हम ये जांचेंगे कि क्या ये Motorola one fusion plus करने वाला है कमाल। और दूसरा है परफॉर्मेंस, तीसरा है बैटरी, चौथा है कैमरा और पांचवा है वैल्यू फॉर मनी। क्या ये वैल्यू फॉर मनी होने वाला है? तो दोस्तों इसके बारे में सारा बात करेंगे आपसे। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं डिज़ाइन एंड डिस्प्ले के बारे में। तो आपके सामने ये टेबल नज़र आ रहा है। तो लेफ्ट हैंड साइड में Redmi Note 9 Pro Max है और राइट हैंड साइड में Motorola One Fusion Plus। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं स्क्रीन साइज़ की। तो Redmi Note 9 Pro Max का जो स्क्रीन साइज़ है वो 6.67 इंच है, FHD plus है। सेम वैसे ही मोटोरोला में FHD plus है, लेकिन उसमें एक एक्स्ट्रा मिल जाता है, टोटल विजन क्वालिटी है और स्क्रीन साइज थोड़ी छोटी है।
6.5 इंच की है। Redmi Note 9 Pro में गोरिल्ला ग्लास 5 मिल जाता है, जबकि उसमें मिलता है प्लास्टिक। इसकी थिकनेस है 8.8 mm, उसकी थिकनेस है 9.6 mm। 9 pro max में मिल जाता है आपको IPS LCD 16 million colour है। Motorola one fusion plus में भी मिल जाता है 16 मिलियन कलर। बस इसमें एक चीज़ ऐड हो जाती है कि इसकी जो स्क्रीन है वो TFT है। और जो PPI है दोनों में सेम है 395। और स्क्रीन टू बॉडी रेशियो जो है 84.6% है रेडमी में और मोटोरोला के अंदर में है 91%। ये अच्छा है। बाकी जो वेट है, वेट है 209 ग्राम और इसकी है 210 ग्राम, तो दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर है, एक ग्राम का फ़र्क है। और रेडमी के अंदर में दो नैनो सिम मिल जाते हैं प्लस माइक्रो SD मिल जाता है। मोटोरोला में आपको मिल जाता है हाइब्रिड, टू नैनो सिम मिल जाता है और एक माइक्रो SD मिल जाता है। जो सबसे अच्छी बात है कि मोटोरोला के अंदर में micro SD card one TB तक एक्सटेंड कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं सबसे जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है फ़ोन का, वो है परफॉर्मेंस। तो क्या है होने वाला है इसका प्रोसेसर, इसके बारे में मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए आपके सामने टेबल है और इसमें आप देख सकते हैं कि Redmi Note 9 Pro Max और Motorola One Fusion Plus। तो Redmi phone के अंदर में है स्नैपड्रैगन 720G, जी का मतलब होता है गेमिंग, और Motorola One Fusion Plus में है 730G, यानी यहाँ पे बिल्कुल एक कदम आगे है मोटोरोला। और इसमें आपको गीगाहर्ट्ज़ मिल जाता है 2.3, उसमें मिल जाता है 2.2, यानी उस प्रोसेसर के मामले में नो डाउट मोटोरोला बहुत आगे है। और अब बात करते हैं जीपीयू। जीपीयू दोनों में सेम है, एड्रेनो 618 जीपीयू है और दोनों की जो रैम है और रोम है दोनों मैंने सेम इसलिए रखी है कि उसकी प्राइस कंपैरिजन करने में बहुत आसानी होगी। तो दोनों मिल जाते हैं सिक्स जी बी रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम और एंड्रॉयड वर्जन है टेन। I R blaster मिल जाता है रेडमी फ़ोन में, लेकिन मोटोरोला में I R blaster नहीं है। अब आगे बात करते हैं दोस्तों बैटरी के बारे में। तो बैटरी में जैसा कि आप जानते हैं Redmi Note 9 Pro Max के अंदर में मिल जाता है 5020 milli ampere hour battery, Motorola के अंदर में मिल जाता है 5000 मिली एम्पियर आवर बैटरी। जबकि सबसे अच्छी बात है रेडमी फ़ोन में कि 33 वाट की फास्ट चार्जिंग है, जबकि मोटोरोला में 18 वाट की टर्बो चार्जिंग है। तो इसमें Redmi Note 9 Pro आगे है फास्ट चार्जिंग के मामले में, और स्टैंड बाई जो टाइम है वो 20 डेज है Redmi Note के अंदर में, और Motorola One Fusion में टॉक टाइम है दो दिनों का। तो ये बहुत सारे अलग अलग फीचर्स हैं, लेकिन मुझे तो दोनों बिल्कुल सेम लग रहे हैं, सिर्फ फास्ट चार्जिंग को छोड़ के। तो दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं कैमरा परफॉर्मेंस को लेकर और देखते हैं दोनों के फ़ोन के अंदर में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो आप देखेंगे तो बिल्कुल हैरान हो जाएंगे, बिल्कुल सेम टू सेम कैमरा है। दिखाता हूँ आपको, ये देखिए आपके सामने स्क्रीन पे है। तो सबसे पहले बात करते हैं Redmi Note 9 Pro Max के बारे में, और इसमें आप देख सकते हैं कि 64 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है, आठ अल्ट्रा वाइड मेगापिक्सल कैमरा है, पाँच मेगापिक्सल का मैक्रो है और टू मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है। बिल्कुल सेम टू सेम आपको मिल जाता है मेगापिक्सल मोटोरोला फ़ोन के अंदर में। और नाइट मोड है इसके अंदर में, बर्स्ट मोड भी है, प्रो मोड है, जबकि उसमें आपको मिल जाता है लाइव फिल्टर, ऑटो स्माइल और नाइट विजन। दोनों में आपको 4K की रिकॉर्डिंग मिल जाती है। Redmi Note के अंदर में आपको मिल जाता है 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, जबकि मोटोरोला के अंदर मिलता है 16 मेगापिक्सल का पॉपअप कैमरा मिल जाता है, जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा फीचर है, लेकिन मेगापिक्सल थोड़ा सा कम है, 16 मेगापिक्सल। बाकी फ्रंट कैमरे के अंदर में एचडी रिकॉर्डिंग है, जो दोनों में बिल्कुल समान है। तो अब देखते हैं दोस्तों price wise value for money कौन सी होने वाली है। तो आप देख सकते हैं Redmi Note 9 Pro Max की जो प्राइस है six G B RAM and एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम के ऑप्शन में वो है अठारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। वही आप मोटोरोला में देखेंगे same RAM and same hard disk space के साथ में, तो इसकी जो प्राइस है सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, यानी करीब करीब पंद्रह सौ रुपये आपका प्राइस कम है। ये बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी है इसके अंदर, यानी प्रोसेसर भी अच्छा है और इसकी प्राइस भी कम है, लेकिन इसमें आपका कैमरा जो है फ्रंट वो उसकी मेगापिक्सल कम है, अदरवाइज इसमें पॉपअप कैमरा मिल जाता है मोटोरोला फ़ोन के अंदर में। Redmi Note 9 Pro में आपको पाँच छः तरह के मॉडल हैं, जैसे आप देख सकते हैं कि इसमें six G B, sixty four G B आपको ऑप्शन भी मिल जाता है, जिसकी प्राइस है सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, और आठ जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी ऑप्शन मिल जाता है, जिसकी प्राइस है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। इसमें तीन कलर ऑप्शन है, aurora blue, interstellar black, glacier white, जबकि मोटोरोला के अंदर में सिर्फ एक मॉडल मिलता है सिक्स जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी का, और इसमें दो कलर ऑप्शन मिल जाते हैं, moonlight white and twilight blue. तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि भाई साहब इसलिए इतने ज़्यादा कूद रहे थे, इतने ज़्यादा फुदक रहे थे, क्योंकि इन्होंने बिल्कुल सही, बिल्कुल स्वीट स्पॉट पे अटैक किया है। और मुझे लगता है कि जो चूँकि चाइना प्रोडक्ट्स को लेके जो एंटी सेंटीमेंट बन रहा है, उसका ये थोड़ा सा इनको फ़ायदा ज़रूर मिल सकता है। लेकिन क्या सिर्फ एक फ़ोन से ऐसा हो सकता है? मुझे नहीं लगता। मुझे लगता है कि इनको हर एक मॉडल पे इनको अपना एक मॉडल उतारना पड़ेगा, तभी जाके ये बिल्कुल अपनी मार्केट में जगह बना पाएंगे। तो मुझे लगता है कि बिल्कुल अच्छा है मोटोरोला के लिए कि ये बिल्कुल कम बैक करने की तैयारी में। तो मुझे लगता है दस हज़ार से बीस हज़ार के रेंज में अगर ये छः सात तरह के मॉडल उतारेंगे तो मुझे लगता है कि बहुत इनको फ़ायदा होगा। एक मॉडल से कुछ नहीं होने वाला दोस्तों, चूँकि हम जानते हैं मोटोरोला बहुत सालों से है इंडिया में, कभी एक बिल्कुल पीक पे होता था, बीच में बिल्कुल डाउन हो गया, फिर पीक पे आया, लेकिन अभी आज के डेट में एवरेज चल रहा है। तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छा मौका है मोटोरोला के लिए, और ऐसे ही प्राइस पे लेके आया करे और अच्छे अच्छे मॉडल लेके आए, बिल्कुल नए डिज़ाइन के साथ, नए स्पेसिफिकेशन के साथ। तो मुझे लगता है कि बिल्कुल इसकी सेलिंग होगी और ज़रूर होगी। तो मुझे लगता है कि मोटोरोला का हमें स्वागत करना चाहिए और फिर ये देखते हैं कि फिर आगे इनका फ्यूचर कैसा होता है। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताना। आप हमारे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दीजिए। बाकी दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मैं लेता हूँ विदा। आप अपना ध्यान रखें, स्टे सेफ, स्टे हैप्पी। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।